प्रदेश के उप मुख्यमंत्री और अंबिकापुर से कांग्रेस प्रत्याशी टीएस सिंहदेव ने कहा है कि मुख्यमंत्री नहीं बनने की स्थिति में यह मेरा अंतिम चुनाव होगा। मैं राजनीति से संन्यास लेने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं राजनीति में रहूँगा। डिप्टी सीएम टीएस सिंहदेव ने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस दो तिहाई बहुमत के साथ सरकार बनाएगी। अगर कप्तानी का मौका मिलेगा तो करूँगा, हालाँकि ये तो सिलेक्शन कमेटी तय करती है। सिंहदेव ने कहा कि ये मौका आखिरी है, आगे मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता। हाईकमान जो तय करेगा वैसा करेंगे।
मेरी सोच में या विचार में बहुत फ़र्क नहीं पड़ता है। काम रहता है मेरे लिए, काम ही काम मायने रखता है। काम का प्रकार बदल जाता है। कभी चुनाव प्रचार हो जाता है, कभी लोगों को मदद करने की बात हो जाती है, कभी विभाग में काम करने की बात हो जाती है, कभी खेलने की बात हो जाती है। तो जो करूँ मैं उसी में व्यस्त रहता हूँ।
अभी क्या कर रहा है?
अभी समीक्षा कि कहाँ कितने वोट गिरे, कितने वोट हो सकते हैं, प्रदेश की क्या स्थिति है, कहाँ कितने विधायकों के जीतने की संभावना है, वही जोड़ घटाव चल रहा है।
क्या लग रहा है आपको?
गवर्नमेंट बनेगी। मैं टारगेट लगाना छोड़ दिया। पहले चुनाव के बाद में कितने से जीतूँगा ये मैं तो सोचना ही बंद कर दिया। काम करो और साथियों के ऊपर छोड़ दो, मतदाताओं के ऊपर छोड़ दो, जो परिणाम आएगा स्वीकार करो उसको। मौका तो आखिरी है बनने का, ये तो तय है कि सीएम नहीं बनने की स्थिति में आगे चुनाव लड़ने का कोई औचित्य नहीं है, ना मैं लड़ूँगा। और जो काम मिलेगा मतदाता जिम्मेदारी देंगे तो उसको निभाने की मैं भरपूर कोशिश करूँगा। मन की भावनाएँ हैं, मन में रखा है तो उससे बड़ी चीज़ क्या है, वो तो मिल ही गया। बाकी तो भौतिक रूप से काम करने का मौका है, मिलेगा तो मुझे खुशी होगी। मैं भी चाहूँगा कि जिस स्थान पे काम करने का मौका मिले करके देखूं। विधायक था तो विधायक के रूप में काम किया जितना कर सकता था। नेता प्रतिपक्ष के रूप में काम करने का मौका मिला तो वहाँ जो मैं कर सकता था मैंने अपना योगदान दिया। मंत्री के रूप में काम करने का मौका मिला तो मंत्री के रूप में विभागों में जो भी कर सकता था अपनी सीमित क्षमताओं के अनुरूप मैंने किया। आगे जो भी जिम्मेदारी मिलेगी मैं अपनी इस क्षमता के हिसाब से ज़रूर करूँगा। पार तो बहुत दूर का लक्ष्य है, वो मुझे नहीं लगता है कि संभव है, लेकिन दो तिहाई से कम भी अगर आता है तो निराशा होगी, मुझे व्यक्तिगत काफ़ी निराशा होगी।